सान्या एक संस्था के वित्त विभाग का प्रबंधन कर रही है। सान्या प्रबंध के किस स्तर पर काम कर रही है? तो इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पे मध्य स्तर पर। तो यहाँ पे जो सी ऑप्शन है अपना राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थायी संपत्तियों में निवेश किस प्रकार के निर्णय के रूप में रूप में जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर है पूंजी जो है बजटिंग। तो इसमें जो है बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, पूंजी बजटिंग। नीचे इंग्लिश में भी दिया गया है, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2023 में कंपनी का उद्देश्य वर्ष 2022 की तुलना में बिक्री में 10 प्रतिशत की वृद्धि करना है। यह कथन प्रबंधन यानी कि प्रबंध की किस विशेषता पर प्रकाश डालता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रबंध एक लक्ष्य उन्मुख प्रक्रिया है। बी ऑप्शन इसमें राइट होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, व्यावसायिक पर्यावरण के महत्व की पहचान करें। तो इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पे देखिए, अवसरों की पहचान करने और प्रथम प्रस्तावक के लाभ प्राप्त करने में सहायक। तो इसमें जो फर्स्ट ऑप्शन अपना राइट होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से किस संवर्धन तकनीक में अधिकतम लचीलापन है? तो ये किसमें है? व्यक्तिगत विक्रय में। डी ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, परिवर्तन बहुत जल्दी जल्दी हो रहे हैं और इनके बारे में भविष्यवाणी करना मुश्किल है। इस कथन में व्यावसायिक वातावरण की किस विशेषता पर प्रकाश डाला गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अनिश्चितता पर, यानी कि यहाँ पे बोलते हैं अरसेंट जो है अनसर्टेनिटी, जिसकी जो है फिक्स नहीं होती, जो चीज़ फिक्स नहीं होती उसको बोलते हैं अनिश्चित। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, तारा एक प्रबंधक को संगठन की प्रक्रिया का निष्पादन करना है। पहले से निर्धारित योजनाओं के अनुसार किए जाने वाले कार्य को पहचानने और विभाजित करने के बारे में उसे संगठन प्रक्रिया के किस चरण को करने की आवश्यकता होगी? तो कौन सा होगा? ये हो जाएगा विभागीकरण। तो इसमें बी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर एट, उचित मात्रा में कार्यशील पूंजी व्यवसाय में डैश की सूचक है, यानी कि किसकी सूचक है? तो इसका राइट आंसर है तरलता। तरलता की जो सूचक है, सी ऑप्शन इसमें राइट है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, यहाँ पे सही विकल्प का आपको चयन करना है, यानी कि इनमें से जो है कौन सा विकल्प सही है। तो इसमें देखिए कथन दिया गया है। पहला कथन है प्रबंध व्यापक है। दूसरा है कथन यहाँ पे वित्तीय के साथ साथ गैर वित्तीय संस्थाओं संस्थानों में भी जो है प्रबंध की आवश्यकता होती है। देखिए यहाँ पे जो प्रबंध का मतलब होता है मैनेजमेंट। तो इसमें पहला है कथन एक सत्य है लेकिन कथन दो गलत है। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ जो दोनों स्टेटमेंट है यहाँ पे क्या हो जाएंगी बिल्कुल राइट, यानी कि जो यहाँ पे जो स्टेटमेंट है वो क्या हो जाएंगी राइट, यानी कि कथन एक सत्य है कथन दो गलत है, बिल्कुल गलत बात, दोनों कथन असत्य हैं, ये भी गलत है आपका, ये भी नहीं होगा। तीसरा पॉइंट है दोनों कथन सत्य हैं लेकिन दोनों का एक दूसरे के साथ कोई संबंध नहीं, ये भी गलत है। यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा अपना जो राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि दोनों कथन सत्य हैं, कथन दो को जो है कथन एक से जो है निष्कर्ष लिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का जो अपना डी ऑप्शन राइट होगा, दोनों कथन सत्य है और जो दो कथन दो है वो एक से जो है जो है निष्कर्ष लिया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, देखिए पहला कथन है परिवहन सेवाएं समय उपयोगिता बनाने में सहायक है और भंडारण सेवा स्था-, स्थान उपयोग जो है उपयोगिता बनाने में सहायक है। तो पहली स्टेटमेंट सही है। दूसरा कथन है अच्छी भौतिक वितरण रणनीति समय उपयोगिता के साथ साथ स्थानीय जो स्थान उपयोगिता को भी बढ़ाती है। तो दोनों स्टेटमेंट सही है, लेकिन एक का और दो का जो दोनों का आपस में कोई रिलेशन नहीं है। तो यहाँ पे जो दोनों कथन है वो क्या है, सम जो है सही है, यानी कि इसमें जो अपना सी ऑप्शन क्या हो जाएगा जो है राइट। दोनों कथन क्या है यहाँ पे सही। क्वेश्चन नंबर 11, व्यवसाय के सामाजिक वातावरण का एक उदाहरण दी, दीजिए। तो इसके बहुत सारे उदाहरण होते हैं, आपको कोई भी एक लिखना है, जैसे कि पारिवारिक संरचना, दूसरा शिक्षा का स्तर, तीसरा रीति रिवाज, चौथा विश्वास, पांचवा त्योहार आदि। इनमें से आप कोई भी एक उदाहरण जो है लिख सकते हैं। 12 का है बी आई एस की फुल फॉर्म बतानी है, तो इसको होता है ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड। यहाँ पे मैं स्पेलिंग लिख देता हूँ, B U R E A U, bureau of Indian standards, ठीक है। तो यहाँ पे आप जो है इसकी स्पेलिंग भी याद कर सकते हैं, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स। आपको जो है फुल फॉर्म बतानी है, एच डी आई की फुल फॉर्म क्या होती है, ठीक है। एच डी आई जो है यूज करते हैं, बहुत बार आपने सुना भी होगा एच डी आई। इसकी फुल फॉर्म आपको जो मुझे कमेंट सेक्शन में बतानी है कि जो एच डी आई होता है इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, फिर मैं आपको कमेंट में बताऊंगा इसका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 13, प्रबंध के विस्तार से क्या जो है क्या आशय है? तो इसका मतलब होता है अधीनस्थों की संख्या, नंबर ऑफ सबऑर्डिनेट्स। प्रबंध के विस्तार का आश्चर्य, आश्चर्य जो हास्य बताना क्या है, तो इसका होता है अधीनस्थों की संख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋण क्षमता अनुपात के बारे में निर्णय लेते समय सामान्यतः अंशों की तुलना डैश जो है के सस्ते माने जाते हैं। तो इसमें क्या आ जाएगा यहाँ पे डिपे जो है डिबेंचर, जिसका मतलब होता है ऋण पत्र, यानी कि इसको बोलते हैं डिबेंचर, यानी कि इंग्लिश में जो इसको बोलते हैं डिबेंचर, और यहाँ पे हिंदी में इसको बोलते हैं यहाँ पे ऋण पत्र, ठीक है, याद रखना। यानी कि जो ब्लैंक है इसमें क्या जाएगा यहाँ पे ऋण पत्र, डिबेंचर, कौन सा भी एक लिख सकते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 15, चालू संपत्ति माइनस चालू दायित्व, तो ये क्या जाएगा कार्यशील पूंजी, तो इसको बोलते हैं यहाँ पे कार्यशील पूंजी। इस जो ब्लैंक है यहाँ पे खाली स्थान दिया गया है, इसमें आपको भरना है कार्यशील पूंजी, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं working capital. Question number 16, shaving cream का ट्यूब कंटेनर डैश पैकेजिंग का उदाहरण है, तो किसका उदाहरण है प्राइमरी। इसमें क्या जाएगा यहाँ पे प्राइमरी, हिंदी में इसको बोलते हैं क्या प्राथमिक, यानी कि ये जो है किसका उदाहरण है प्राथमिक पैकेजिंग का।
क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, नियोजन डैश देखता है जबकि नियंत्रण डैश देखता है। तो नियोजन क्या करता है? नियोजन जो है आगे देखता है, और जबकि जो नियंत्रण है वो क्या देखता है? पीछे देखता है। ठीक है, पहले वाले में आगे आएगा, बाद वाले में पीछे। आगे का मतलब फॉरवर्ड, पीछे का मतलब बैकवर्ड। क्वेश्चन नंबर एटीन, भारत में नोटबंदी कानूनी वातावरण का प्रभाव है। तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सत्य। यानी ये जो बात क्या है बिल्कुल सही है, तो इसमें सत्य ट्रू आएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, प्रचार संवर्धन मिश्रण का भुगतान किए जाने वाला प्रारूप है। तो इसमें जो है इसका जो राइट आंसर बताना है, तो ये क्या है? असत्य, यानी ये क्या है? फॉल्स हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट है, जमाखोरी अनुचित व्यापार व्यवहार का एक उदाहरण है। ये आपको सत्य और असत्य बतानी, ये जो है व्यवहार का एक उदाहरण है या नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सत्य, यानी कि जो जमाखोरी अनुचित व्यापार व्यवहार का जो है क्या है, एक उदाहरण है। ये बात बिल्कुल क्या है।